हाई फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बनाएंगे मसाला कौफता कौफता इतना हेल्दी होगा क्योंकि हम इसे बिना फ्राइ किये बनाएंगे इस कौफते को बहुत ही आइसान सी रेसिपी और बहुत ही जटपट से बन जाने वाली यह रेसिपी आप इस वीडियो को पूरा कीमा इसमें डालेंगे एक ब्राद चम्मच बेशन अगर आपके पास बेशन ना हो तो सत्तू ना हो तो आधा चुटा चम्मच आप आटा का भी डाल सकते हैं बाइंडिंग के लिए उसी के साथ हम यहां पे डालेंगे एक चम्मच भर करके अध्रक लस्म का पेश्ट तीन हरी मिर्स अगर आप तीखा ज्यादा पसंद करते हो तो आप चार से पांग भी कर सकते हैं अब हम डालेंगे आधा चुटा चम्मच भूना हुआ जीरा पाउडर एक चुटा चम्मच हम डालेंगे यहां पे धनिया पाउडर एक चुटा चम्मच हम यहां पे आड़ करेंगे पीस के एक homemade हमारा गरम मसाला है आप चैटों मीट मसाला भी डाल सकते हैं और अब हम डालेंगे आधा च्छोड़ा चमज चाट मसाला पाउडर इसे बहुत सी चट पटा हमारा कौफता बनेगा नमक डाल करके इसमें पीस लेंगे बिल्कुल अच्छे से और हां नमक मैंने यह अगर आपके कीमे में थ्वासा फैट हो तो यहां पर आप देशी घी को अवोइड कर सकते हैं यानि कि स्किप कर सकते हैं ठीके फ्रेंट्स तो अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि हमने देशी घी डाला है मिक्सी के जार में हमने इसे पीसा है अगर आपके पास मिलाने के बाद अपहरु आपके सब्सक्राइब अगर आप नहीं दबाएं तो कोफ्ती जो मतलब जाने के बाद वो फट सकते तो इस लिए आप हांतों से दबा ले इसके बाद ब्रेंगे कि अपने बना लेंगे तो कोफते हमारे रेडी हैं बस अब हम चलते हैं इसके ग्रेवी के तरफ तो यहां पे मैंने एक पैन में लिया है दो बड़ा चम्मच भर करके ऑईल जैसी ऑई गरम हो जाए हम यहां पे डालेंगे दो हरी लाइची एक छोटा सा टुकड़ा दाल चीनी का और एक लॉम और उ कि बहुत नहीं आए इस तरह की ग्रेवी हम त्यार करेंगे तो इसलिए हमने जाए प्यास और प्यास को पीस दिया है अब यहां को मैं फ्राइब करना है 1-2 मिनट के लिए जब तक कि प्यास का जो क्लर है वह हल्का पिंकिश कलर यानि कि लाइट गोल्डन क्लर तक नहां ज चुका है बस इसी पॉइंट पे हम डाल देंगे जड़ चम्मच भर करके अध्रक लशन का पेश एक बाद चम्मच उसके बाद आगा चम्मच आप मेजमेंट कर ले और इसमें डाल दें और डालने के बाद इसमें थोड़ा साम पानी डालेंगे एक छोड़ा चम्मच और इसे प्यास के साथ हम दो से तीन मिट तक इसे अच्छे से भूल लेंगे ताकि जो अध्रक और लशन का कच्छा पन है वो चला जाए मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ जब आप प्यास के साथ आप अध्रक लशन का पेज़ डारे तो इसे थोड़ी देर के लिए भूल ले इससे क्या होता है अध्रक लशन का कच्छा फ्लेवर होता है वो चला जाता है तो यहां से देखी यहां पे मैंने दो मिट तक अब मैंने दाले कच्छा जीरा और इसारे मसालों जो भी हमारे मसाले है बस इसको हमने डाला है और कोई बी एक्ष्ट्रा मसाले ने डाले सबके घर में होते हैं मसाले अब मिला लेंगे अच्छे से इसे यह देखिए फ्रेंड्स अच्छे से मिल गया है प्याज और अंद्रक लशन के साथ यह मसाले अब इसमें हम डाल देंगे पान पानी हमने यहाँ पे दो बड़ा चमच भरकर के डाला है आप इतना पान डाले कि आपके जो मसाले वह अच्छे से उसमें भून जाए अब पानी डालके इसे लो फ्लेम पे बिल्कुल मध्धमाच पे इसे अच्छे से भून ले मसाले को तो यह देखिए यहाँ पे तीन से चार मिट लगे हमें मसाले भूनते हुए अच्छे से मसाले भून गे क्योंकि आप आधा चमच हो चुका है अब इसमें डाल देंगे मध ब्रेस देही हैं बहुत जादा खटी नहीं है अगर आपके पास जादा खटी वारे देही है तो यहाँ पे आप आधा चमची डाले आधा ब्रचमच यानि कि एक छोड़ा चमच चाय का अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे जब गी देही डाले तो आप फ्लेम को लो पर ह डालने से दही पटती नहीं है तो इस बात का ध्यान रखें हम इसे अच्छे से मिला लेंगे हमारे मसाले जो अच्छे से भून चुके हैं दही डालने के बाद मैंने एक मिनट तक इसे भून लिया है और जो है जो सर्फेस पर आपको दिखने लाएंगे यह देख सकते आप बस आप समझ जाएए आपकी मसाले जो इच्छे से भून चुके है अब ग्रेवी के लिए यहां पर मैंने डाला है पानी पानी यहां पर मैंने एक कप के करीब डाला है आप जितना थिक या फिर जितना पतला आप ग्रेवी रखना चाहते हुआ उसे साफे डाले पानी को जादा थिन ही रखोंगी क्रेवी को अब हम डालेंगे इसमें लाष्ट में नमक नमक यहां पर मैंने एक चोटा चमज डाला है आप अपने टेस्ट के अपरिंग डाले क्योंकि कोफते में भी हमारे नमक है अब हम इससे मिला देंगे और एक बॉल आने के बाद हाई फ्लेम अपरिंगे इसमें डालेंगे आदा चोटा चमज गरम मसाले का जो हमारा हम मेरे अपने अपको मैंने बताया है और मतामाश इसे और इस एक बाला जाय नप्स टक इसे पकाएंगे नीच अर यह करीबं 17 मिल ओ चुके हैं हम आपको चेक करके दिखा रहे हमारा कौफते अच्छे से पक चुका है इसमें डालेंगे फ्रेस लेदेने के पकते हैं और घर की मैंने मलाई रखी ती इसे अच्छे से फैट करके डाल दिया आप फ्रेस क्रीम में डाल सकते हैं और आपके मसालेदार पोस्ता बन कर तेयारें थैंक यू